हे फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? उम्मीद है सब अच्छे होंगे। दोस्तों, स्क्रीन पे आप देख सकते हो, एक फ्रेंड ने मुझे बताया है कि उसे कोई लड़की बहुत अच्छी लगती है, वो प्यार करते हैं, तो उसको कैसे पटाए। तो दोस्तों, पटाए शब्द मुझे अच्छा नहीं लगता पर्सनली। पटाए नहीं, Ladki ko kaise impress कर सकते हो या फिर उससे अपना प्यार पा सकते हो, उसी बारे में मैं आज आप लोगों को कुछ ट्रिक्स बताऊंगी। अगर आप इसको फॉलो करते हो तो आप किसी भी लड़की का दिल जीत सकोगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहला पॉइंट है दोस्तों, दोस्ती करना है आपको। वो कोई भी लड़की हो, आपके कॉलेज में हो, कोचिंग में हो, स्कूल में हो, पड़ोस में हो, कहीं भी हो, आपको पहले दोस्ती करना है। अब आप सोचिए, आप बिल्कुल अनजान से एक लड़की को पसंद कर लिया, अचानक जाके प्रपोज कर दी, तो 99% चांस होगा कि वो आपको ना कर दे, ठीक है। तो आपको करना यह है, दोस्ती करना है। अब कैसे दोस्ती करना है, तो आप थोड़ा देखो कुछ दिन की वो कहाँ जाती है, किससे मिलती है, तो उनके फ्रेंड से दोस्ती करो, फिर उससे दोस्ती करो, कुछ भी करके उससे आपको एक दो बात बोलने लायक दोस्ती तो करनी चाहिए, नहीं तो आप उसको इम्प्रेस कैसे करोगे। तो पहला ही पॉइंट है, आप जैसे भी उससे थोड़ा सा हो तो आप दोस्ती करो। अब दूसरा स्टेप आता है, दोस्ती जब की हो गई, अब आप उसको थोड़ा बहुत हेल्प करो। जैसे आपको पता है कि उसको कुछ चीज़ की ज़रूरत है, तो आप ऐसे दे दिए कि चलो ये मेरा है, आप काम चला लो, ऐसे करके। या फिर कुछ चीज़ आपसे मंगवा रहा है तो आप थोड़ा ला दो और पैसे मत लो, ऐसे करके थोड़ा थोड़ा ना आप कुछ भी चीज़ से आप हेल्प करो। बहुत ज़्यादा हेल्प नहीं करना है, थोड़ा बहुत आप हेल्प करो। तीसरा जो पॉइंट है दोस्तों, उससे जब आप बात कर रहे हो तो वो जो बोलती है, उसका जो राय है, तो उसको आप इम्पोर्टेंस दो। कुछ भी वो बताती है उसको थोड़ा इम्पोर्टेंस देना। अब मैक्सिमम लड़की ये करते हैं, सारे बात मान लेते हैं, इससे उल्टा होता है, सारी बात नहीं मानना है, बस उनकी जो बात है उसको इम्पोर्टेंस देनी है। अब वो जो बोल रही है, आप अगर सारी बात मानने लग जाओगे तो फिर यहाँ बात नहीं बन पाएगा। जहाँ तक इम्प्रेस करने की बात है तो लड़कियाँ उसी से इम्प्रेस होती है जो उसको उसके मुकाबले में शक्तिशाली लगती है। तो शक्तिशाली लोग जो होते हैं वो आपकी हर बात मान के नहीं चलता है, ठीक है। हम सभी जो शहंशाह है, बादशाह है, उनसे इम्प्रेस होते हैं। क्यों? क्योंकि वो हमारी बातों से नहीं चलती है। तो ये एक साइकोलॉजिकल फैक्ट है, आप उनके बातों को इम्पोर्टेंस देना, लेकिन उसकी हर बात नहीं मानना। तो नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों, आपको साफ़ सुथरा रहनी है। खुद की जो आपकी एक इमेज है उसके सामने वो अच्छा रखना है। आप साफ़ सुथरा हो, आप फिट हो, ठीक है, ये सब आपको उसको दिखाना है। ये सब अट्रैक्शन का एक पार्ट है। अट्रैक्टिव कैसे बने इसके ऊपर मैं दो वीडियो बना चुकी हूँ, और कैसे लड़कों को लड़कियाँ ज़्यादा पसंद करते इसके ऊपर भी मैं दो तीन वीडियो बना चुकी हूँ। तो उस सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप चाहो तो जाके देख सकते हो, उससे भी आपका हेल्प मिलेगी।
तो जो बोली साफ़ सुथरा रहना है, फिट रहना है। तो फिट रहने के लिए आप एक्सरसाइज वगैरह डेली करना, ये आपके हेल्थ के लिए भी अच्छा है और किसी को इम्प्रेस करने के लिए भी बहुत अच्छी बात है अगर आप फिट रहते हो तो। फिट लड़कों को सारे लड़कियां ज़्यादा पसंद करती हैं। अब है जो जिससे आपका दोस्ती हो गई, जिसको आप इम्प्रेस करना चाहते हो, प्रपोज़ करना चाहते हो, एक बड़ी गलती लड़के करते हैं, उसकी चेहरे की तारीफ़ कर देते कि आप सुंदर हो, कितना अच्छा दिखते हो, कि आपके आँख सुंदर है, नाक सुंदर है। ऐसे करके नहीं करना है। ऐसे आप जैसे चापलूस लगते हो वैसे आपका इमेज डाउन हो जाता है और लड़कियां इससे खुश भी नहीं होते हैं, ठीक है। तो आपको उसका रूप की तारीफ़ नहीं करना है, उसका गुण की तारीफ़ करनी है, ठीक है। उसका कोई भी एक गुण है, उसका कोई वो पढ़ाई कर रही है तो आप पढ़ाई का तारीफ़ किया, आप कितना मेहनती हो, अच्छे से पढ़ते हो, हार्ड वर्किंग हो, ऐसे कर सकते हो। या फिर वो कुछ काम कर रही है, जॉब कर रही है तो आप उसमें तारीफ़ करो। मतलब क्या उसके काम का तारीफ़ करना है, उसका रूप का तारीफ़ नहीं करना। ये बात दिमाग में बिठा लो। लड़के किसी से इम्प्रेस होते ही बस बोलने लग जाते हैं आप कितना ब्यूटीफुल, आप कितना सुंदर। लड़क-, लड़कों को लड़कियां उतना पसंद भी नहीं करते जो दिन रात उसके चेहरे का तारीफ़ करता रहता है। तो ऐसा आप मत करो, उसके रूप का तारीफ़ बिल्कुल भी मत करो। फिर आता है नेक्स्ट पॉइंट, आप कुछ कुछ ऐसा काम करो जिससे वो स्पेशल फील करे, मतलब उसको आप स्पेशल फील करवाओ, लेकिन ये बताना नहीं है कि आप उससे प्यार करते हो। आपके हरकतों से ये आप जाहिर करना है, आपको बताना नहीं है। बताने से वो ना करेगी, लेकिन आप नहीं बताओगे तो वो धीरे धीरे इम्प्रेस होती चली जाएगी। तो आपको करना ये है, उसको स्पेशल फील करवानी है। आप कुछ स्पेशल, मतलब उसको ये लगे कि आपके दिल में उसकी जगह है, लेकिन आप बताना नहीं। इससे वो कंफ्यूज भी होगी, आपकी तरफ अट्रैक्ट भी होगी। तो ये एक बहुत ही ज़बरदस्त तरीका है, इसको भी आप अप्लाई करना। और दोस्तों लास्ट का जो सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो है, आप कभी भी जिसको आप प्यार करते हो चाहते हो उसको आप डायरेक्ट प्रपोज मत करना। इसके ऊपर भी मैं एक वीडियो बनाई हूँ कि कैसे प्रपोज़ करें, Ladki ko kaise propose करे, तो उस, वो वीडियो भी आप चाहो तो देख सकते हो, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दी हूँ। तो आप प्रपोज़ डायरेक्ट नहीं करना, बहुत से प्रपोज़ की बातें हैं वो आप उस टाइप से प्रपोज़ करो, आप अच्छा होगा वो वीडियो जाके देख लो कि कैसे प्रपोज़ करें। तो ये आज का जो था मैं पॉइंट जो जो बताई, इसको आप, अ, ज़रूर ट्राई करना, ठीक है। इससे जिससे आप प्यार करते हो वो ज़रूर आपके ऊपर अट्रैक्ट होगी, इम्प्रेस होगी और आपकी लव लाइफ अच्छी ज़रूर होगी, ये मेरी यकीन है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। ऐसे ही कोई सवाल हो तो आप मुझे कमेंट कर देना, जितना हो सके मैं आपको हेल्प करूंगी और उसके ऊपर वीडियो बना दूंगी। तो दोस्तों मिलता है नेक्स्ट video में, बाय बाय।